चतुर्था पाठा, चित्रपाठा तीन। ये हमारी अन्य संस्कृत जो कक्षा तीन की पुस्तक है, संस्कृत पीयूषम्। पहले ऐशा था, ये ऐशा है, ये स्त्रीलिंग है। ऐशा का ये क्या है? ये ऐशा घटिका, ये घड़ी है। ठीक है, यह घड़ी है। ऐशा का ये स्त्रीलिंग है, इसलिए ऐशा माला, ये है माला है, यह माला है, चित्र में भी दिख रहा है। अब ऐशा का, ऐशा नौका, ये नौका है। ऐशा मतलब यह है। इसके बाद ऐशा का, ऐशा असांतिका यानी कुर्सी का, कुर्सी है। ऐशा का यह क्या है? ऐशा पिपीलिका यानी चींटी है, इसको बोलते हैं चींटी। ऐशा का, ऐशा मंजूषा यानी ये संदूक है। ठीक है, इस तरह से हम बच्चों को वो संस हम जो पिछला पाठ था वो पुल्लिंग में था और ये पाठ हमारा स्त्रीलिंग में है। अब चित्रों को देखकर नीचे लिखे शब्दों को पढ़िए। कपिला, मपिका, शिक्षिका, वीणा, यानी कपिला होता है गाय, मपिका यानी स्केल, और शिक्षिका अध्यापिका, और वीणा जो हम बजाते हैं। तो हम इसको गाय लिख दे रही हूँ मैं इसको। ये है मापिका यानी स्केल, और ये है अध्यापिका, और ये वीणा है, वीणा को वीणा ही बोलेंगे। अब जो हमारी कक्षा में छात्राएँ हों जैसे वसुधा, आशा, गीता, सलमा, तो उसी तरह के बच्चों का नाम बोल करके करना है। इसके बाद सही शब्द छांटकर चित्र को नीचे लिखना है। अब मक्षिका, चटका, खटवा, स्थालिका, कलिका, सरिता, हम चित्र को देख करके ऐशा क्या है, ऐशा ये क्या है, हमारी खटवा है। ठीक है, ये चटका है, ये चटका है, और ये मक्षिका है, और ये क्या है, ये कलिका है, और ये क्या है, सरिता है, और ये शाह स्थालिका है, ये भरबचा है, ये स्थालिका।
यानी थाली है। ठीक है, ये हो गया हमारा। इसके बाद अगला प्रश्न है, चित्र और शब्द के सही जोड़े बनाइए। अब देखिए, ये द्विचक्रिका यानी साइकिल होगी। कोकिला कहाँ पे है? कोकिला ये आपकी यहाँ बैठी है। नौका कहाँ है आपकी? नौका ये है चित्र से देख के। और इसके बाद क्या बचा है? ये आपका क्या है? लता है। तो लता को यहाँ ऐड कर देंगे हम लोग, जोड़ देंगे। और इस तरह से हमारा और और भी नामों की हम सूची तैयार कर सकते हैं बच्चों को अभ्यास कराने के लिए। तो यदि जानकारी अच्छी है तो please like, subscribe and thank you.